फ्रेंड्स, आज मैं आपको बहुत ही अच्छा एक घरेलू पैक बताऊँगी जिसका यूज़ करने से आपके चेहरे पे बहुत सारे डार्क स्पॉट्स हो रखे हैं, antiaging की प्रॉब्लम हो गई है, तो आप उसको रिमूव करके स्किन को एकदम से बिल्कुल गोरा बेदाग बना सकते हैं। इसके लिए आपको एक पोटैटो लेना है, आलू लेना है। आलू को छील के इसके कद्दूकस करके इसका रस हम निकाल लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने आलू के रस को निकाल लिया है। अब हम एक क्लीन बाउल लेंगे और इसमें लेने वाले हैं हम मुल्तानी मिट्टी। मुल्तानी मिट्टी सदियों से हमारे चेहरे के लिए, दाग धब्बों के लिए और बढ़ती उम्र के निशान को ख़त्म करने के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोग में लाई जाती है। तो इसमें हम एक से डेढ़ चम्मच के करीब लेंगे मुल्तानी मिट्टी पाउडर। ये बहुत अच्छे से हमारी स्किन को टाइट करती है। तो इसके बाद में अब आपको इसमें लेना है वन पिंच हल्दी। तो एक चुटकी हम हल्दी भी इसमें डाल लेंगे। हल्दी हमारे चेहरे को कील मुहासों पिंपल्स की प्रॉब्लम से दूर रखती है। उसके बाद में आपको लेना है इसमें ये आलू का रस। तो इसमें हम डालेंगे तीन से चार चम्मच के करीब। एक आलू में निकल आया है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके एक पैक हम बना लेते हैं। ये आपकी antiaging की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए पैक बन के तैयार होगा, जो आपके चेहरे को एकदम से सुंदर गोरा बना देगा। साथ ही लूज स्किन है आपकी, बहुत तेज़ी से टाइट करेगा। तो आप इस तरीके से इसको बना के रख लीजिए और अपने चेहरे पे इसको लगा लीजिए। लगाना कैसे है आइए वो भी हम आपको बता देते हैं। तो आपको इस तरीके से लेना है और अच्छे से इसकी एक लेयर अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर लेनी है। आपको लगा के इसको आपको रखना है पंद्रह से बीस मिनट के लिए। पंद्रह से बीस मिनट के बाद अपने चेहरे को एकदम से ताज़े पानी से धोकर साफ़ कर लीजिए। जब आप इसको लगातार कुछ हफ्तों तक यूज़ करेंगे तो आपकी स्किन खुद ब खुद आपको फील होगा कि आपकी स्किन टाइट होने लगी है। चेहरे पे जो बहुत सारे डार्क स्पॉट्स थे या फिर बढ़ती उम्र के निशान थे वो धीरे धीरे कम हो रहे हैं। तो आप इसको कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा पैक है और इससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और एकदम से नेचुरल है। आपकी स्किन नेचुरल तरीके से ब्राइट होगी, टाइट होगी। तो कैसी लगी आपको हमारी ये वीडियो हमें ज़रूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।